एक वीडियो को काउंटर करूंगा, वो वीडियो मुझे बिल्कुल यूजलेस लगा, इनसे तो मुझे समझ में नहीं आने वाला है, तो फिर आपका कुछ भी नहीं हो, कोई भी टीचर यह नहीं चाहता है कि हमारा बैच छोड़ कर कि किसी और बैच से कोई student परे, सब टीचर करने से पहले मैं एक वीडियो को काउंटर करूंगा, काउंटर नहीं, एक तरह से मैं reply देने वाला हूं, क्योंकि वो वीडियो मुझे बिल्कुल useless लगा, देखो इस वीडियो को लेके समका point of view अलग हो सकता है, लेकिन जो मेरा point of view है, आप लोग देख लेना और नीचे comment कर करना कि हा इसमें ऐसा हो सकता था या फिर तुम गलत हो, किसी को नीचा दिखाना नहीं है इस वीडियो में, मैं वीडियो को start करता हूं, पहले इस वीडियो को जिसने review किया है, मैंने वो वीडियो देखा, मुझे अच्छा नहीं लगा वीडियो, literally अच्छा नहीं लगा, त क्योंकि उसमें बहुत जादे मिस्गाइड किया गया तो सबसे पहले तुम वह वीडियो देख लो जिस वीडियो को मैं कॉंटर करने वाला हूं देन फिर मैं अपना ओपेनियन दूंगा इस वीडियो पर सबसे पहले जैसे तुम यूटूब पर आते हो तो तुम जैसे सर्च करोगा कि यकीन कि 2025 कि डिव्यू को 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 में सबने दिखाया भी है कि क्या सही है क्या गलत है इसको खुद पता होगा कि मतलब किसी को भी मिस्गाइड ऐसे नहीं किया जा सकता है तो मैं तुम्हें वीडियो प्ले करता हूं और दिखाता हूं कि हम लोग रेट कर सकते हैं तो भाई ने टीचर को रेटिंग भी दे दिया है 10 में 8 दे रहे हैं जबकि यह पहला क्लास है एक क्लास से किसी भी टीचर को आप जज नहीं कर सकते हैं कि वह कैसा पढ़ा रहा है या फिर किस तरह का क्वंटेंट द पर आया है उसके बाद यह ओनलाइन में आये पिछले साल भी यकिन में यही पर आ रहे थे फिजिकल अब मैं यह बता देता हूं कि रिप्लेस्मेंट किस-किस टीचर का हुआ है रिप्लेस्मेंट हुआ है नोमेस गोपलानी सर का उसके जगह पर सुजित सरा है जिनका रिप्लेस्मेंट हुआ मतलब फिजिक्स के जो टीचर थे मोहित अग्रवाल सर वो केजियस जोएन कर लिए है खान सर ग्लोवल इस्टडी सेंटर जो भी है उसको जोएन कर लिए है सैद वो ओफलाइन या उनलाइन में परहेंगे तो अगर आप चैनल देखते होंगे तो व बेसिक मेंट के एंगल्स बता रहे थे बेसिक मेंट में वो भी एंगल टॉपिक परहें और ट्रिगनोमेट्री का कुछ बेसिक पार्ट परहें जो की नाइन टेंथ में परहाया जाता है अनता हूं आपका टीचर से फ्रिक्वेंसी मैच नहीं होता है कभी-कभी जब बेसिक नहीं बन बेसिक को असंट कर से उनल टो नहीं होता है तो परहें नहीं है। थोड़ा इसका मतलब spelling mistake है तो इस बज़ा से परने में दिखता थोड़ा है तो तुम खुद परलो यहां पे लगा हुआ है इपोक्रसी की भी सीमा होती है शारी यकिन टूपांट हो मीरते है पी डवलू का कोई पार्ट नहीं ले रहा होगी मैं पी डवलू के तरफ हूँ यह इसके तरफ हूँ ऐसा कुछ नहीं है और इसने जो बोलाए कि यकिन बैच इसलिए लॉंच होता है बच्चे जुटाने के लिए यह वो यह सब यूजलेस बाते हैं मतलब अगर तुम कोई बैच को अच्छे से फोलो करते हो तो तुमारा सेलेक्शन होता ही है तुमने भी देखे होंगे कि कोई भी स्टुडेंट एक टीचर पे स्ट्रिक्ट रहता है तो वो जरूर सक्सेस हो जाएगा और स्टीचर से परेगा तो फिर कभी नहीं होगा तो और इसने बोला कि 1.0, 2.0, 3.0, 4.0, 5.0, 6.0 सारे बैच इसलिए लौंच किया जाते हैं ताकि बच्चे को लाया जा सके बहुत सारे रेवेन्यू जेनरेट किया जा सके तो भाई अलग सर जब बैच लौंच करते हैं तो यह बोलते हैं कि अगर आपको 1.0, 2.0, 3.0 से परना है अगर आपके बैकलोग हो जाते हैं तो आप अभी इसमें इंडॉल कर लिजी आपको साथ में ही बैच मिल जाएगा ना कि उसके लिए एक्स्ट्रा पैसा लिया जाता है जो भी यकिन 2.0 लिया होगा उसको पता होगा कि प्रिवियस एर में 6.0 तक बैच आया था सायद तो वो सारे बैच फ्री में मिले थे सारे बच्चों को कोई भी टीजर यह नहीं चाहता है कि हमारा बैच छोड़ कर किसी और बैच से कोई स्टुडेंट परे सब टीजर यही चाहता है कि हमारे बैच से परे और हमारे बैच से सेलेक्शन हो कोई भी टीचर ये क्यों चाहिएगा कि मेरा बैच छोर के दुसरे बैच में परे हम सभी backlog create करते हैं फाल्तु time based करते हैं इस बज़ा से backlog create होता है और हम लोग अपने मन से batch shift करते हैं कोई teacher तो नहीं बोलता है कि batch shift करो कोई भी teacher force नहीं करता है कि आप 6.0 से परो 5.0 से परो जाते हैं तो बहुत सारे बच्चे shift का देता हूं ऐसा नहीं है कि मैंने ही सिर्फ इसका counter किया है इसे वीडियो बना कर बताया जा कि किस तरह से misguide किया जाता है कुछ ब्यूज के चकर में लोग कुछ भी बोल देते हैं मतलब negative भी बोलना है तो आप दिखाओ तो point क्या negative है नहीं है ऐसा नहीं है कि negative वीडियो नहीं बनते हैं भाई वीडियो तो उसके लिए point भी तो तुमारे होने चाहिए ऐसे तुम कुछ से कुछ बोले जा रहे हो बस हो गया व्यूज के लिए कुछ भी बना देना है वाकी कमी अपने अंदर होती है batch change करने से teacher change करने से legend teacher आने स कुछ नहीं बोलोंगा बंकि एक सेर मुझे याद आ गया तो मैं तुम्हें सुना देता हूं गालिम ने एक मज़ेदार बात कही है ता उम्र गालिव ये भूल करता रहा और धूल चेहरे पर थी आयना साफ करता रहा उमीद है तुम्हें इसका meaning समझ में आ गया होगा अगर नहीं भी समझ आया तो कुई बात नहीं कमी अपने अंदर होती है और हम लोग दूसरे के ऊपर लगाते हैं कि यह टीचर अच्छा नहीं है यह नहीं है वह नहीं है एक्ट्व में हम लोग सुझन नहीं होते हैं मैं बात यह है सकते हैं चैसे सब्सक्राइब सबस्क्राइब टो तो उसके लिए तुमको ट्रॉपे देना रुपे और यहां पर क्लासे स्टार्ट हो गया है अभी में पास लोगी यह नहीं दिखा देखते हो यहां पर तुम तुमक्षेस्ट नहीं हुआ तो यहां आई इस जो चल ला है वही दिख रहा है एनॉंस्मेंट सेक्शन में तो अपने गलती को एक्सेट करो और इस भी टीजर से पर रहे हो उसी से कंटीनिव करो मेरा कोई मोटिव नहीं था कि यहां ग्यान देने का बाकि मिस्गाइड कर रहा था इसलिए मैं आया था मैं इस तरह का वीडियो नहीं बनाता हूं मतलब कभी भी मैं guidance नहीं देता हूं क्योंकि मैं भी एक normal student हूं तुम जो गलती करते हो वही गलती मैं भी करता हूं तुम backlog create करते हो मैं भी backlog create करता हूं मैं भी fall to time कभी कभी best करता हूं उम्मीद है तुम्हें बात समझ में आ गई होगी मिलते हैं आगले वीडियो में